नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से और जीएस पेपर फोर से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम इस आर्टिकल के डिस्कशन में कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कंटेक्स्ट की। हुआ क्या है, एक एक्टिविस्ट है साकेत गोखले, अक्सर रूलिंग पार्टी के खिलाफ आरटीआई फाइल करते हैं। और जब देखो हम आरटीआई फाइल करते हैं तो हमें अपना एड्रेस भी बताना होता है। अगर देखो आरटीआई पर हम अपना एड्रेस नहीं लिखेंगे तो पब्लिक अथॉरिटी फिर रिप्लाई कौन से एड्रेस पे करेगी ना। तो पब्लिक अथॉरिटी को रिप्लाई करने के लिए आरटीआई एप्लीकेंट का के एड्रेस की आवश्यकता होती है। तो साकेत गोखले ने भी आरटीआई फाइल की थी, इन्होंने आरटीआई पर अपना एड्रेस लिखा था। उसके बाद ministry of information and broadcasting ने इनके द्वारा फाइल की गई आरटीआई को अपनी वेबसाइट पर डिस्प्ले कर दिया। और इसका नतीजा क्या हुआ, साकेत गोखले का जो पर्सनल एड्रेस था वो भी पब्लिकली डिस्प्ले हो गया। उसके बाद साकेत गोखले का आरोप यह है कि बहुत सारे लोग मेरे घर के बाहर जमा हो गए, नारेबाजी करने लगे, मेरी जो सिक्योरिटी है वो खतरे में आ गई। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं, क्वेश्चन ये उठता है, क्या इंडियन लॉ में ये एक अपराध है? मतलब किसी के एड्रेस को पब्लिकली डिस्क्लोज करना क्या ये अपराध है? आंसर है नो। क्योंकि देखो इंडियन लॉ में किसी पर्सन के रेजिडेंस के एड्रेस को या फिर ऑफिस के एड्रेस को प्राइवेट माना ही नहीं गया है। आपको याद होगा, अभी तो देखो मोबाइल फोन आ गए, पहले जब लैंडलाइन फोन हुआ करते थे तो बीएसएनएल के द्वारा एक बड़ी सी डायरेक्टरी पब्लिश की जाती थी और उस डायरेक्टरी में लोकल टाउन के, लोकल शहर के लोगों के, सभी के फोन नंबर्स हुआ करते थे। किसी का भी फोन नंबर आपको जानना है, आप डायरेक्टरी में देखिए, अल्फाबेट वाइज नाम के हिसाब से आपको फोन नंबर मिल जाएगा किसी भी इंडिविजुअल का। इवन देखो इलेक्शन कमीशन के द्वारा इलेक्शन से पहले जो इलेक्टोरल वोटर लिस्ट पब्लिश की जाती है, कहीं-कहीं पर उस वोटर लिस्ट में भी होता है एड्रेस। और ये जो वोटर लिस्ट है ये तो आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जाके डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा भी और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे लैंड रिकॉर्ड्स। लैंड रिकॉर्ड्स को आप पब्लिकली एक्सेस कर सकते हो और लैंड रिकॉर्ड्स की सहायता से आपको ये पता लगता है कि लैंड का कौन सा हिस्सा, मतलब लैंड की कौन सी यूनिट का मालिकाना हक किसके पास है।
इवन देखो पुलिस के द्वारा सभी जो एफ I Rs file की जाती हैं कोग्निजेबल केसेस में, कोग्निजेबल केस कौन से केस होते हैं? ऐसे केस जिनमें पुलिस को एक्यूज्ड को गिरफ्तार करने के लिए मजिस्ट्रेट से वारंट लेने की आवश्यकता नहीं होती। तो कोग्निजेबल केसेस में जितने भी एफ I Rs police के द्वारा फाइल की जाती हैं उन सबको सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट के अनुसार वेबसाइट पर डालना जरूरी है। यानी कोग्निजेबल केसेस की सभी जो एफ I Rs हैं वो वेबसाइट पर डाली जाती हैं सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट के बाद। और एफ I R में तो जैसा आपको पता है एक्यूज्ड का एड्रेस होता ही है, इवन जिसने शिकायत की है उसका भी एड्रेस होता है, तो आप जाकर किसी का भी एड्रेस देख सकते हो। इवन इससे भी ज़्यादा राजस्थान सरकार, इवन और कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स, वो तो देखो सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है कि हमारे द्वारा ये ये स्कीम्स चलाई गई हैं और इनके बेनिफिशरीज ये ये हैं, इनका एड्रेस ये है, सारी इन्फॉर्मेशन पब्लिकली डिस्क्लोज करते हैं, तो कोई भी जाके देख सकता है कौन सी स्कीम का बेनिफिशरी कौन है और उसका एड्रेस क्या है। वैसे क्वेश्चन ये भी उठता है कि आखिरकार ऐसा किया क्यों जाता है, इसके पीछे रैशनल क्या है। रैशनल देखो इसके पीछे ये है, आज के समय में तो करप्शन काफ़ी कम हुआ है, लेकिन पहले पब्लिक ऑफिशियल्स के द्वारा काफ़ी करप्शन किया जाता था। बेनिफिशरीज की लिस्ट में काफ़ी सारे गोस्ट बेनिफिशरीज होते थे, या, या तो उस नाम के कोई पर्सन एग्जिस्ट करते ही नहीं थे, पब्लिक ऑफिशियल्स उनके नाम पे पैसा एलोकेट करते थे और अपनी जेबें भर लेते थे। या फिर बहुत बार ऐसा भी होता था कि बेनिफिशरीज की डेथ हो चुकी है या फिर उन्होंने अपना एड्रेस चेंज कर लिया है, तो भी पब्लिक ऑफिशियल्स उनका नाम काटते नहीं थे, बल्कि उनके नाम पर जो सरकार की तरफ से सब्सिडी मिलती थी या फिर पेंशन वगैरह का डायरेक्ट अमाउंट आता था वो अपनी जेब में रख लेते थे। अगर सभी बेनिफिशरीज का नाम पब्लिक डोमेन में होगा तो फिर देखो कोई भी पर्सन, पड़ोसी या फिर सिविल Society के जो लोग हैं वो शिकायत कर सकते हैं ना कि भाई आप की लिस्ट में ये बेनिफिशरीज हैं लेकिन ये तो है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो आप पैसा किसको दे रहे हो, कौन इनके नाम पे पैसा खा रहा है। तो इससे करप्शन कम होता है, पब्लिक का जो कॉन्फिडेंस है सरकार की कार्यप्रणाली में, Governance में, वो इंक्रीज होता है और एफिशिएंसी भी बढ़ती है। तो ये रेशनल होता है सारी इस प्रकार की इंफॉर्मेशन को पब्लिकली डिस्क्लोज करने का। देखो इसी प्रकार का मामला 2013 में भी सामने आया था। कलकत्ता हाई कोर्ट में अभिषेक गोयनका वर्सेस आशीष कुमार रॉय केस में कैलकाटा हाईकोर्ट ने एक जजमेंट दी थी, वो केस क्या था? देखो, इस केस में एक आरटीआई एक्टिविस्ट थे, वो ये कह रहे थे पब्लिक अथॉरिटी को कि मैं अपना पूरा एड्रेस नहीं दूंगा। जो उन्होंने आरटीआई फाइल की थी ना आरटीआई एक्टिविस्ट के द्वारा, उन्होंने कहा मैं अपना पूरा एड्रेस नहीं दूंगा, मैं सिर्फ पोस्ट ऑफिस बॉक्स का नंबर दूंगा, जैसे इलेवन ट्रिपल जीरो एट, ये दिल्ली में करोलबाग का पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर है। एक्टिविस्ट का ये कहना था कि मेरे जो लोकल पोस्टमैन हैं वो मुझे जानते हैं और वो सिर्फ पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर से अपने आप रिप्लाई जो है वो मेरे एड्रेस पर डिलीवर कर देंगे। लेकिन जो पब्लिक अथॉरिटी थी वो इस बात पर अड़ गई कि नहीं, आप अपना पूरा एड्रेस शो कीजिए, डिक्लेयर कीजिए। इसके बाद मामला पहुंचा कैलकाटा हाईकोर्ट में। कैलकाटा हाईकोर्ट ने अलाउ कर दिया कि अगर कोई पर्सन चाहता है तो वो अपना सिर्फ पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर दे सकता है, आरटीआई एप्लीकेशन पे पूरा एड्रेस देने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ कैलकाटा हाईकोर्ट ने एक और बात भी बोली, अगर पब्लिक अथॉरिटी को एड्रेस ढूंढने में दिक्कत होती है तो फिर वो आरटीआई एप्लीकेंट से पूरा एड्रेस भी मांग सकती है। तो क्या मतलब हुआ कैलकाटा हाईकोर्ट की इस जजमेंट का? कैलकाटा हाईकोर्ट की इस जजमेंट का मतलब यह हुआ कि कोई आरटीआई एप्लीकेंट सिर्फ पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर दे सकता है, लेकिन अगर पब्लिक अथॉरिटी को आरटीआई एक्टिविस्ट के, आरटीआई एप्लीकेंट के एड्रेस ढूंढने में दिक्कत आती है तो उसके बाद पब्लिक अथॉरिटी पूरा एड्रेस भी मांग सकती है कि भैया पोस्ट ऑफिस बॉक्स से, पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर से काम नहीं चल रहा है, आप अपना पूरा एड्रेस दीजिए। ये जजमेंट था कैलकाटा हाईकोर्ट का 2013 की जजमेंट में, नाम था अभिषेक गोयनका वर्सेस आशीष कुमार रॉय। तो 2013 की कैलकाटा हाईकोर्ट की इसी जजमेंट को आधार बनाकर बॉम्बे हाईकोर्ट ने बोला कि भैया ये जो साकेत गोखले के द्वारा फाइल की गई आरटीआई को आपने पब्लिकली डिस्क्लोज किया है, इससे इनका एड्रेस भी सबको पता लग रहा है, आप इस इस आरटीआई को हटा लीजिए अपनी वेबसाइट से। ये आदेश दिया गया बॉम्बे हाईकोर्ट के द्वारा। इसके बाद राइटर बात करते हैं आरटीआई एक्ट की। दोनों हाईकोर्ट्स ने जो जजमेंट्स दी उन्होंने इस आर्ग्यूमेंट पर जजमेंट दी कि पर्सनल इंफॉर्मेशन पब्लिकली डिस्क्लोज करने से जो सिक्योरिटी है वो खतरे में आ सकती है। बट अगर बात करें आरटीआई एक्ट में क्या पर्सनल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना प्रोहिबिट किया गया है या फिर नहीं किया गया है, क्या है आरटीआई एक्ट में वो हम जान लेते हैं। देखो, आरटीआई एक्ट ये बोलता है गवर्नमेंट के पास सारी की सारी जो इंफॉर्मेशन है वो सिटीजन्स के साथ शेयर करनी चाहिए अनटिल एंड अनलेस उस इंफॉर्मेशन को एग्जम्पशन मिला हो आरटीआई एक्ट के सेक्शन 8 और सेक्शन 9 में। सेक्शन 8 में ये बोला गया है वो इंफॉर्मेशन जो कि पर्सनल इंफॉर्मेशन से संबंधित है और जिस इंफॉर्मेशन का पब्लिक एक्टिविटी या फिर पब्लिक इंटरेस्ट से कोई लेना देना नहीं है, अगर उस इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज किया जाता है तो किसी इंडिविजुअल की प्राइवेसी पर इन्वेजन होगा। तो उस इंफॉर्मेशन को देखो तभी डिस्क्लोज किया जाए अगर सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर या फिर स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर या फिर अपीलेट अथॉरिटी को यह लगता है कि उस इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करने से लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट सर्व होगा, अदरवाइज फिर उस इंफॉर्मेशन को पब्लिकली ना डिस्क्लोज किया जाए। यह बोला गया है सेक्शन 8 में। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं। देखो, ऐसी इंफॉर्मेशन जो पर्सनल इंफॉर्मेशन से संबंधित हो, जिसका पब्लिक एक्टिविटी या फिर पब्लिक इंटरेस्ट से कोई लेना देना नहीं है, तो फिर उस इंफॉर्मेशन को तभी पब्लिकली डिस्क्लोज किया जाए जब सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर या फिर स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर या फिर अपीलेट अथॉरिटी को यह लगता है कि उस इंफॉर्मेशन को पब्लिकली डिस्क्लोज करने से लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट जो है वो सर्व होगा, अदरवाइज फिर उस इंफॉर्मेशन को पब्लिकली ना डिस्क्लोज किया जाए। और देखो, कोई भी इंफॉर्मेशन जो पब्लिक अथॉरिटीज के द्वारा पार्लियामेंट को दी जाती है या फिर स्टेट लेजिस्लेचर्स को दी जाती है, वो इंफॉर्मेशन अगर कोई आरटीआई एप्लीकेंट मांगता है तो फिर पब्लिक अथॉरिटी मना नहीं कर सकती कि हम ये इंफॉर्मेशन आपको नहीं देंगे। मतलब पब्लिक अथॉरिटी कोई भी इंफॉर्मेशन अगर स्टेट लेजिस्लेचर को या फिर पार्लियामेंट को दे सकते हैं तो वो सारी इंफॉर्मेशन आरटीआई एप्लीकेंट्स को भी देनी होगी। इसके बाद देखो ये भी समझ लेते हैं कि पब्लिक एक्टिविटी से संबंधित इंफॉर्मेशन या फिर पर्सनल इंफॉर्मेशन के एग्जाम्पल्स क्या हैं। देखो, जनरली सारी जो इंफॉर्मेशन पब्लिक रिकॉर्ड में जनरेट होती है वो पब्लिक एक्टिविटीज से ही जनरेट होती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई किया, राशन कार्ड के लिए अप्लाई किया, कास्ट सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया, ये सब एग्जाम्पल्स हैं पब्लिक एक्टिविटीज के। और इनसे जो इंफॉर्मेशन जनरेट होती है वो एक पब्लिक रिकॉर्ड है। लेकिन राइटर के अनुसार कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशन ऐसी होती है जो पब्लिक अथॉरिटीज के पास होती है, लेकिन वो पब्लिक एक्टिविटी की वजह से नहीं निकल के आती है। जैसे देखो, किसी पर्सन ने सरकारी अस्पताल में इलाज करवाया, किसी स्कीम का लाभ लिया, जैसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, पब्लिक सेक्टर बैंक में कोई ट्रांजैक्शन की, तो ये जो इंफॉर्मेशन है ये पब्लिक एक्टिविटी के बाद नहीं जनरेट हुई है, ये पब्लिक एक्टिविटीज नहीं है, इलाज करवाना या फिर पब्लिक सेक्टर बैंक्स में ट्रांजैक्शन करना। जैसे एक और एग्जांपल है, गवर्नमेंट अथॉरिटीज किसी के घर पर रेड डालते हैं, तो रेड में तो देखो बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है, तो जो वो अथॉरिटीज जो हैं ऐसी कोई इंफॉर्मेशन को पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं कर सकते जिनका उनसे काम से कुछ लेना देना नहीं है, जिनका पब्लिक एक्टिविटी से कुछ लेना देना नहीं है।
कुल मिला के देखो, राइटर ये बोलना चाहते हैं वो सारी इंफॉर्मेशन जो पब्लिक एक्टिविटी से जनरेट हुई है उसे पब्लिक डोमेन में डालना चाहिए। इससे करप्शन खत्म होगा, ट्रांसपेरेंसी आएगी, Governance में जनता का जो इंटरेस्ट है, ट्रस्ट है, वो इंक्रीज होगा और इफेक्टिवनेस भी इंक्रीज होगी। इसके साथ साथ वो इंफॉर्मेशन जो पब्लिक एक्टिविटी के बाद जनरेट नहीं हुई है उसको आप एग्जेम्प्ट कर सकते हो, जैसे पब्लिक सेक्टर बैंक्स में ट्रांजैक्शंस या फिर मेडिकल रिकॉर्ड। और मीनवाइल जो आरटीआई एक्टिविस्ट अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर करना चाहते हैं वो पोस्ट ऑफिस बॉक्स नंबर दे सकते हैं बजाय के पूरा एड्रेस देने के।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.